श्री गनेशाय नमहा, श्री जानकी वल्लभो विजयते हे सखा ऐसा समझ मोह कोत्याग कर श्री सीता राम जी के चरणों में प्रेम करो इस प्रकार श्री राम चंदर जी के गुण कहते कहते सवेरा हो गया तब जगत का मंगल करने वाले और उसे सुक देने वाले श्री राम जी जागे शौच के सब कार्य करके नित्य पवित्र और सुजान श्री राम चंदर जी ने सनान किया फिर बढ़ का दूद मंगाया और छोटे भाई लक्ष्मन जी सहित उस दूद से सिर पर जटाएं बनाई यह देखकर सुमंत्र जी के नेत्रों में जल छा गया उनका हिरते अत्यंत जलने लगा मुह मलिन उदास हो गया वे हाद जोड कर अत्यंत दीन बचन बोले हे नात मुझे कोसल नात दश्रत जी ने ऐसी आग्या दी थी कि तुम रथ लेकर श्री राम जी के साथ जाओ वन दिखाकर गंगासनान कराकर दोनों भाईयों को तुरंत लौटा लाना सब संचे और संकोच को दूर करके लक्षमन, राम, सीता को फिरा लाना महाराज ने ऐसा कहा था अब प्रभु जैसा कहें मैं वही करूं मैं आपकी बलिहारी हूं इस प्रकार विनती करके वे श्री राम चंदर जी के चरणों में गिर पड़े और उन्होंने बालक की तरह रो दिया और कहा हे तात कृपा करके वही कीजिए जिससे आयोध्या अनाथ न हो श्री राम जी ने मंत्री को उठा कर धर्य बंधाते हुए समझाया कि हे तात आपने तो धर्म के सभी सिध्धान्तों को च्छान डाला है शिबी, दधीची और राजा हरिश्चंदर ने धर्म के लिए करोडों अनेको कष्ट सहें थे बुद्धिमान राजा, रंतिदेव और बली बहुत से संकट सहकर भी धर्म को पकड़े रहे उन्होंने धर्म का परित्याग नहीं किया वेद, शास्त्र और पुराणों में कहा गया है कि सत्य के समान दूसरा धर्म नहीं है मैंने उस धर्म को सहज ही पा लिया है इस सत्य रूपी धर्म का त्याग करने से तीनों लोकों में अपयश चा जाएगा प्रतिष्ट पुरुष के लिए अपयश की प्राक्ति करोडों मृत्यू के समान भीशन संताप देने वाली है हे तात मैं आप से अधिक क्या कहूं? लौट कर उत्तर देने में भी पाप का भागी होता हूँ आप जाकर पिता जी के चरण पकड़ कर करोडों नमस्कार के साथ ही हाथ जोड़ कर विनती करियेगा कि हे तात आप मेरी किसी बात की चिंता ना करें आप भी पिता के समान ही मेरे बड़े हितैशी है हे तात मैं हाथ जोड़ कर आप से विनती करता हूँ कि आपका भी सब प्रकार से वही करतब्य है जिसमें पिता जी हम लोगों के सोच में दुख ना पावें श्री रगुनात जी और सुमंत्र का यह समबाद सुनकर निशाद राज कुटुम्बियों सहित व्याकुल हो गया फिर लक्ष्मन जी ने कुछ कडवी बात कही प्रभु श्री राम चंदर जी ने उसे बहुत ही अनुचित जानकर उनको मना किया श्री राम चंदर जी ने सकुचाकर अपनी सोगंद दिलाकर सुमंत्र जी से कहा कि आप जाकर लक्ष्मन का यह संदेश न कहिएगा सुमंत्र ने फिर राजा का संदेश कहा कि सीता वन के कलेश न सह सकेंगी अतेव जिस तरह सीता अयुध्या को लौट आवे तुमको और श्री राम चंदर जी को वही उपाय करना चाहिए नहीं तो मैं बिलकुल ही बिना सहारे के होकर वैसे ही नहीं जीऊंगा जैसे बिना जलके मचली नहीं जीती सीता के माई के, पिता के घर और ससुराल में सब सुख है जब तक यह विपत्ती दूर नहीं होती, तब तक वे जहां, जब जहां जी चाहे, वहीं सुख से रहेंगी राजा ने जिस तरह, जिस दीनता और प्रेम से विनती की है, वह दीनता और प्रेम कहा नहीं जा सकता कृपा निधान शी राम चंदर जी ने पिता का संदेश सुनकर सीता जी को करोडों अनेको प्रकार से सीख दी उन्होंने कहा, जो तुम घर लोट जाओ, तो सास, ससुर, गुरू, प्रियजन एवं कुटम भी सब की चिंता मिट जाए पती के वचन सुनकर जानकी जी कहती हैं, हे प्राणपती, हे परम्स नहीं, सुनिये हे प्रभो, आप करुणा में और परम ज्यानी हैं, कृपा करके विचारतों कीजिए शरीर को छोड़ कर छाया अलग कैसे रोकी रह सकती है सूर्य की प्रभा सूर्य को छोड़ कर कहा जा सकती है, और चांदनी चंद्रमा को त्याग कर कहा जा सकती है इस प्रकार पती को प्रेममई विनती सुना कर सीता जी मंत्री से सुहावनी वानी कहने लगी आप मेरे पिताजी और ससुर्जी के समान मेरा हित करने वाले हैं आपको मैं बदले में उत्तर देती हूँ यह बहुत ही अनुचित है किन्तु हे तात मैं आर्थ होकर ही आपके सम्मुक हुई हूँ आप बुरा ना मानियेगा आर्यपुत्र स्वामी के चरण कमलों के बिना जगत में जहां तक नाते हैं सभी मेरे लिए व्यर्थ हैं मैंने पिताजी के एश्वरे की छटा देखी है जिनके चरण रखने की चोकी से सर्वशिरोमनी राजाओं के मुकुट मिलते हैं अर्थात बड़े बड़े राजा जिनके चरणों में प्रणाम करते हैं ऐसे पिता का घर भी जो सब प्रकार के सुखों का भंडार है पती के बिना मेरे मन को घूल कर भी नहीं भाता मेरे स्वसुर कोसल राज चक्रवर्ती समराथ हैं जिनका प्रभाव 14 लोकों में प्रकट है इंद्र भी आगे होकर जिनका स्वागत करता है और अपने आधे सिंगासन पर बैठने के लिए स्थान देता है ऐसे एश्वर्य और प्रभाव शाली ससुर उनकी राजधानी अयोध्या का निवास प्रिय कुटुम्बी और माता के समान सासुएं ये कोई भी श्री रगुनात जी के चरण कमलों की रज के बिना मुझे सपन में भी सुकदायक नहीं लगते दुर्गम रास्ते, जंगली धर्ती, पहाड, हाती, सिंग, अतहा तालाव एवं नदिया, कोल, भील, हिरन और पक्षी प्राणपती रगुनात जी के साथ रहते ये सभी मुझे सुख देने वाले होंगे अतहा सास और ससुर के पाउं पढ़कर मेरी ओर से विनती कीजिएगा कि वे मेरा कुछ भी सोच ना करें मैं वन में सभाव से ही सुखी हूँ वीरों में अग्रगर्ण्या रथा धनुष और बान से भरे तरकश धारन किये मेरे प्राणनात और प्यारे देवर साथ हैं इससे मुझे न रास्ते की थकावट है न भ्रम है और न मेरे मन में कोई दुख ही है आप मेरे लिए भूल कर भी सोच ना करें शुमंत्र सीता जी की शीतलवाणी सुन कर ऐसे व्याकुल हो गये जैसे साप मनी कोग चाने पर नेत्रोंसे कुछ सूझता नहीं, कानोंसे सुनाई नहीं देता, वे बहुत व्याकुल हो गये, कुछ कह नहीं सकते श्री राम चंदर जी ने उनका बहुत प्रकार से समाधान किया तो भी उनकी छाती ठंडी ना हुई साथ चलने के लिए मंत्री ने अनेको यत्न किये युक्तियां पेश की पर रगुनंदन श्री राम जी उन सब युक्तियों का यथोचित उत्तर देते गए श्री राम जी की आग्या मेटी नहीं जा सकती कर्म की गति कठिन है उस पर कुछ भी वश नहीं चलता श्री राम लक्षमन और सीता जी के चर्णों में सिर्नवाकर सुमंत्र इस तरह लोटे जैसे कोई व्यापारी अपना मूल धन पूंजी गवाकर लोटे सुमंत्र ने रत को हाका घोडे श्री राम जी की ओर देख देख कर हिन्हनाते हैं यह देख कर निशाद लोग विशाद के वश होकर सिर्धुन धुन कर पीट पीट कर पच्छताते हैं जिनके वियोग में पश्यू इस प्रकार व्याकुल हैं, उनके वियोग में प्रजा, माता और पिता कैसे जीते रहेंगे। श्री राम चंदर जी ने जबर्दस्ती सुमंत्र को लौटाया, तब आप गंगा जी के तीर पर आए। श्री राम ने केवट से नाव मांगी, परवल आता नहीं, वह कहने लगा, मैंने तुम्हारा मर्म भेद जान लिया, तुम्हारे चरणकमलों की धूल के लिए सब लोग कहते हैं कि वह मनुष्य बना देने वाली कोई जड़ी है, जिसके छूते ही पत्थर की शिला सूंदरी स् मेरी नाव तो काट की है, काट पत्थर से कठोड तो होता नहीं, मेरी नाव भी मुनिकी स्थ्री हो जाएगी और इस प्रकार मेरी नाव उड़ जाएगी, मैं लुट जाओंगा, अथवा रास्ता रुक जाएगा, जिससे आप पार ना हो सकेंगे, और मेरी रोजी मारी जाएगी, मैं तो इसी नाव से सारे परिवार का पालन पोशन करता हूँ, दूसरा कोई धंदा नहीं जानता, हे प्रभू, यदि तुम अवश्य ही पार जाना चाहते हो, तो मुझे पहले अपने चरण कमल पकारने धो लेने के लिए कह दो, हे नात, मैं चरण कमल धोकर आप से कुछ उतराई नहीं चाहता, हे राम, मुझे आपकी दुहाई और दस्रत जी की सौगंद है, मैं सब सच सच कहता हूँ, लक्ष्मन भले ही मुझे तीर मारें, पर जब तक मैं पैरों को पकार न लूँगा, तब तक हे तुलसीदास के नात, हे कृपालू, मैं पार न जानकी जी और लक्ष्मन जी की ओर देख कर हसे, कृपा के समुद्र श्री राम चनर जी केवट से मुस्करा कर बोले, भाई तू वही कर, जिससे तेरी नाव न जाए, जल्दी पानी ला और पैर धोले, देर हो रही है, पार उतार दे, एक बार जिनका नाम स्वरन करते ही, म जिन्होंने वामन आवतार में जगत को तीन पग से भी छोटा कर दिया था, दो ही पग में त्रिलोकी को नाप लिया था, वही कृपालू, श्री राम चनर जी, गंगा जी से पार उतारने के लिए केवट का निहोरा कर रहे हैं, प्रभु के इन वचनों को सुनकर, गंगा ज जी की बुद्धी मोह से खिच गई थी, कि ये साक्षाद भगवान होकर भी पार उतारने के लिए केवट का निहोरा कैसे कर रहे हैं, परंतु समीप आने पर अपनी उत्पत्ति के स्थान पदनकों को देखते ही, उन्हें पैचान कर देवनदी गंगा जी हर्शित हो गई, वे समझ गई कि भगवान नर लीला कर रहे हैं, इससे उनका मोह नश्ट हो गया, और इन चरणों का स्पर्श प्राप्त करके मैं धन्य होंगी यह विचार कर वे हर्शित हो गई, केवट श्री राम चंदर जी की आग्या पाकर कठावते में भर कर जल ले आया, अत्यंत आनं और प्रेम में उमंग कर वह भगवान के चरण कमल धोने लगा, सब देवता फूल बरसा कर सिहाने लगे कि इसकी समान पुन्य की राशी कोई नहीं है, चरणों को धोकर और सारे परिवार सहित स्वयम उस जल चरणोंदक को पी कर, पहले उस महान पुन्य के द्वारा अपने पितरों को भवसागर से पार कर, फिर आनंद पूर्वक प्रभु श्री रामचंद्र को गंगा जी के पार ले गया, निशाद राज और लक्ष्मन जी सहित, श्री सीता जी और श्री रामचंद्र जी नाव से उतर कर गंगा जी की रेत बालू में खड़े हो गए, तब केव केवट ने उतर कर दंडवत की, उसको दंडवत करते देखकर प्रभु को संकोच हुआ कि इसको कुछ दिया नहीं, पती के हृदय की जानने वाली सीता जी ने आनंद भरे मन से अपनी रत्न जटित अंगूठी अंगूल से उतारी, क्रिपालो श्री रामचंद्र जी ने केवट ने व्याकुल होकर चरण पकड़ लिये, उसने कहा, हे नात, आज मैंने क्या नहीं पाया, मेरे दोश, दुख और धरिदता की आग आज बुझ गई है, मैंने बहुत समय तक मजदूरी की, विधाता ने आज बहुत अच्छी भरपूर मजदूरी दे दी, हे नात, हे दीन दयाल, आपकी क्रिपा से अब मुझे कुछ नहीं चाहिए, लवटिती बार आप मुझे जो कुछ देंगे, वह प्रसाद मैं सिर्फ चड़ा कर लूँगा, प्रभू श्री राम जी, लक्ष्मन जी और सीता जी ने बहुत आग्रह या यत्न किया, पर केवट कुछ नहीं लेता, तब करुणा के धाम भगवान श्री राम चंडर जी ने निर्मल भक्ति का वर्दान देकर उसे विदा किया, फिर रगुकुल के स्वामी, श्री राम चंडर जी ने स्नान करके पार्थिव पूजा की और शिव जी को सिर्नवाया, सीता जी ने हाथ जोड़कर गंगा जी से कहा, हे माता मेरा मनोरत पूरा कीजिए, जिस से मैं पती और देवर के साथ कुशल पूर्वक लौट आकर तुम्हारी पूजा करूँ, सीता जी की प्रेम रस में सनी हुई विनती सुनकर तब गंगा जी के निर्मल जल में से श्रेष्ट वानी हुई, हे रगुवीर की प्रियतमा जान की, सुनो, तुम्हारा प्रभाव जगत में किसे नहीं मालुम है, तुम्हारे कृपाज़श्टि से देखते ही, लोग लोकपाल हो जाते हैं, सब सिद्धियां हाथ जोड़े तुम्हारी सेवा करती हैं, तुमने जो मुझको बड़ी विनती सुनाई, यह तो मुझ पर कृपा की और मुझे बढ़ाई दी है, तो भी हे देवी, मैं अपनी वानी सफल होने के लिए तुम्हें आशिरवाद दूँगी, तुम अपने प्राणनाथ और देवर सहित कुशल पूर्वक अयोध्या लौटोगी, तुम्हारी सारी मनह कामनाएं उरी होंगी और तुम्हारा सुंदर यश जगत भर में छा जाएगा, मंगल के मूल गंगा जी के वचन सुनकर और देवनदी को अनुकूल देखकर सीता जी आनन दित हुई, तब प्रभुश्री रामचंदर जी ने निशाद राज गुह से कहा कि भईया अब तुम घर जाओ, यह सुनते ही उसका मुह सूख गया और हृदय में धाह उत्पन हो गुह हात जोड़कर दीन वचन बोला, हे रगुकुल शिरोमणी मेरी विनती सुनिये, मैं नाथ आपके साथ रहकर रास्ता दिखाकर, चार कुछ दिन चरणों की सेवा करके, हे रगुराज, जिस वन में आप जाकर रहेंगे, वहां मैं सुन्दर पर्ण कूटी, पत्तों की कुटिया बना दूँगा, तब मुझे आप जैसी आज्या देंगे, मुझे रगुवीर आपकी दुआई है, मैं वैसा ही करूँगा। उसके स्वभाविक प्रेम को देखकर, श्री राम चंदर जी ने उसको साथ ले लिया, इससे गुह के हिर्दय में बड़ा आनंद हुआ फिर गुह निशाद राज ने अपनी जाती के लोगों को बुला लिया और उनका संतोश कराके तब उनको विदा किया। तब प्रभू, श्री गुनात जी, गनेश जी और शिव जी का स्वरण करके तथा गंगा जी को मस्तक नवा कर सखा, निशाद राज, छोटे भाई लक विवस्था कर दी, प्रभू श्री राम चंदर जी ने सबेरे प्राता काल की सब क्रियाएं करके जाकर तीर्थों के राजा प्रयाग के दर्शन किये। उस राजा का सत्य मंत्री है, शद्धा प्यारी स्त्री है और श्री वेनी माधवजी सरीखे हितकारी मित्र हैं। चार पदार्थों, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष से भंडार भरा है और वह पुण्यमय प्रांत ही उस राजा का सुन्दर देश है। प्रयाग शेत्र ही दुर्गम, मजबूत और सुन्दर गढ़ किला है, जिसको स्वपन में भी पाप रूपी शत्रु नहीं पा सके हैं। संप गंगा, यमुना और सरस्वती का संगम ही उसका अत्यंत सुशोबित सिंगासन है। अक्षयवट छत्र है, जो मुनियों के भी मन को मोहित कर लेता है। यमुना जी और गंगा जी की तरंगें उसके श्याम और श्वेत चमर हैं, जिनको देखकर ही दुख और दृद्रता पॉराणों के समूह भाट हैं, जो उसके निर्मल गुनगणों का बखान करते हैं। पापों के समूह रूपी हाती के मारने के लिए सिंग रूप प्रयाग राज का प्रभाव महत्व महात्में कौन कह सकता है। ऐसे सुहावने तिर्थ राज का दर्शन कर सुख के समुद् रगुकुल श्रेष्ट श्री राम जी ने भी सुख पाया। उन्होंने अपने श्री मुख से सीता जी, लक्षमन जी और सखा गुह को तित राज की महिमा कहकर सुनाई। ततन अंतर प्रणाम करके वन और बगीचों को देखते हुए और बड़े प्रेम से महात्में कहते फिर आनंद पूर्वक त्रिवेणी में स्नान करके शिव जी की सेवा, पूजा की और विधी पूर्वक तिर्थ देवताओं का पूजन किया। स्नान, पूजन आदी सब करके तब प्रभुश्री राम जी, भरद्वाज जी के पास आये। उन्हें दंडवत करते हुए ही मुनी के मन का आनंद कुछ कहा नहीं जाता, मानो उन्हें ब्रह्मा आनंद की राशी मिल गई हो। मुशल पूछ कर मुनी राज ने उनको आसन दिये और प्रेम सहित पूजन करके उन्हें संतुष्ट कर दिया। फिर मानो अमरित के ही बने हों ऐसे अच्छे-च्छे कंद मूल फल और अंकुर ला कर दिये। हे राम आपका दर्शन करते ही आज मेरा तप, तिर्थ सेवन और त्याग सफल हो गया। आज मेरा जब, योग और वेराग्य सफल हो गया और आज मेरे संपूर्ण शुब साधनों का समुदाय भी सफल हो गया। लाब की सीमा और सुख की सीमा प्रभु के दर्शन को छोड़ कर दूसरी कुछ भी नहीं है। आपके दर्शन से मेरी सब आशाएं पुन हो गई। आप क्रिपा करके यह वर्दान दीजिये कि आपके चरण कमलों में मेरा स्वभाविक प्रेम हो। जब तक कर्म, वचन और मन से छल छोड़ कर मनुष्य आपका दास नहीं हो जाता, तब तक करोडों उपाय करने से भी सपन में भीव सुख नहीं पाता। मुनी के वचन सुनकर उनकी भाव भक्ति के कारण आनंद से त्रिप्त हुए भगवान श्री रामचंदर जी लीला की दृष्टि से सकुचा गए। तब अपने एश्वर को छिपाते हुए श्री रामचंदर जी ने भरद्वाज मुनी का सुन्दर सुयश करोडों अनेको प्रकार से कहकर सब को सुनाया। उन्होंने कहा हे मुनीश्वर जिसको आप आदर दें वही बड़ा है और वही सब गुन समूहों का धर है। इस प्रकार श्री रामजी और मुनी भरद्वाज जी दोनों परस पर विनम्र हो रहे हैं और अनिर्वचनिय सुक का अनुभव कर रहे हैं। यह श्री राम, लक्ष्मन और सीता जी के आने की खबर पाकर प्रयाग निवासी, ब्रह्मचारी, तपस्वी, मुनी, सिद्ध और उदासी सब श्री दश्रत जी के सुन्दर पुत्रों को देखने के लिए भरद्वाज जी के आश्रम पर आए। श्री राम चनर जी ने सब किसी को प्रणाम किया, नेत्रों का लाभ पाकर सब आनंदित हो गए और परम सुक पाकर आशिरवाद देने लगे। बड़े प्रेम से श्री राम जी ने मुनी से कहा हे नात बताये हम किस मारग से जाएं। मुनी मन में हसकर श्री राम जी से कहते हैं कि आपके लिए सभी मारग सुगम हैं। फिर उनके साथ के लिए मुनी ने सिश्चो को बुलाया। साथ जाने की बात सुनते ही चित्त में हर्शित हो कोई पचास सिश्या आ गए सभी का श्री राम जी पर अपार प्रेम है सभी कहते हैं कि मार्ग हमारा देखा हुआ है तब मुनी ने चुनकर चार ब्रमचारियों को साथ कर दिया जिन्होंने बहुत जन्मों तक सब सुकृत प कर चले जब वे किसी गाउं के पास होकर निकलते हैं तब स्त्री पुरुष दोड़कर उनके रूप को देखने लगते हैं जन्म का फल पाकर वे सदा के अनात सनात हो जाते हैं और मन को नात के साथ भेज कर शरीर से साथ न रहने के कारण दुखी होकर लोटाते हैं तदनंत कर श्री राम जी ने विनती करके चारो ब्रह्मचारियों को विदा किया वे मन चाही वस्तु अनन्य भक्ति पाकर लोटे यमुना जी के पार उतर कर सबने यमुना जी के जलमे स्थान किया जो श्री राम चनर जी के शरीर के समान ही श्याम रंग का था यमुना जी के किनारे पर रहने वाले स्त्री पुरुष यह सुन कर कि निशाद के साथ दो परम सुंदर सुकुमार, नव युवक और एक परम सुंदरी स्त्री आ रही है, सब अपना अपना काम भूल कर दोड़े और लक्षमन जी, श्रीराम जी और सीता जी का साउंदर्य देख कर अपने भग की ब उन्होंने युक्ति से श्रीराम चंदर जी को पहचान लिया, उन्होंने सब कथा सब लोगों को सुनाई कि पिता की अग्या पाकर ये वन को चले हैं, यह सुन कर सब लोग दुखित हो, पच्छता रहे हैं कि रानी और राजा ने अच्छा नहीं किया, उसी अउसर पर वहां एक तपस्वी आया, जो तेज का पुंज, छोटी अवस्था का और सुन्दर था, उसकी गती कवी नहीं जानते, अथवा वह कवी था, जो अपना परिचे नहीं देना चाहता, वह वैरागी के भेश में था, और मन, वचन तथा कर्म से श्रीराम चंद जी का प्रेमी था, इस तेजह पुंज, तापस के प्रसंग को कुछ टीकाकार, छेपक मानते हैं, और कुछ लोगों के देखने में यह अप्रासंगिक और उपर से जोड़ा हुआ सा जान भी पड़ता है, परन्तु यह सभी प्राचीन प्रतियों में है, गुसाई जी इस तापस को जब कभी अलखित गती कहते हैं, तब निश्चे पुर्वक कौन क्या कह सकता है, हमारी समझ में यह तापस यातोश्री हनुमान जी थे, अथवा ध्यानस्त तुलसी दास जी, अपने इश्च देव को पैचान कर, उसके नेत्रों में जल भराया और शरीर पुल पुलकित होकर उसको हृदय से लगा लिया, उसे इतना आनंद हुआ मानो कोई महा धरिद्री मनुष्य पारस पा गया हो, सब कोई देखने वाले कहने लगे कि मानो प्रेम और परमार्थ परमतत्व दोनों शरीर धारन करके मिल रहे हैं, फिर वह लक्ष्मन जी के चर्णों लगा, उन्होंने प्रेम से उमंग कर उसको उठा लिया, फिर उसने सीता जी की चर्ण धूली को अपने सिर्परधारन किया, माता सीता जी ने भी उसको अपना छोटा बच्चा जानकर आशिरवाद दिया, फिर निशाद राज ने उसको दंडवत की, श्री राम चनर जी का प्रेमी जानकर वह उसनिशाद से आनंदित होकर मिला, वह तपस्वी अपने नेत्र रूपी दोनों से श्री राम जी की सौंदर्य सुधा का पान करने लगा और ऐसा आनंदित हुआ, जैसे कोई भूखा आदमी सुन्दर भोजन पाकर आनंदित होता है, इधर गाउं की स्त स्रियां कह रही हैं, हे सकी कहो तो वे माता पिता कैसे हैं, जिनोंने ऐसे सुन्दर सुकुमार बालकों को वन में भेज दिया, श्री राम जी, लक्षमन जी और सीता जी के रूप को देख कर सब स्त्री पुरुष स्ने से व्याकुल हो जाते हैं, तब श्री राम चनर जी ने अपने घर को गमन किया, फिर सीता जी, श्री राम जी और लक्षमन जी ने हात जोड़ कर यमुना जी को पुनह प्रणाम किया और सूर्य कन्या यमुना जी की बढ़ाई करते हुए सीता जी सहित दोनों भाई प्रसन पूर्वक आगे चले, रास्ते में जाते हुए उन्हें अनेको यात्री मिलते हैं, वे दोनों भाईयों को देख कर उनसे प्रेम पूर्वक कहते हैं कि तुम्हारे सब अंगों में राजचिन्न देख कर हमारे हृदय में बड़ा सोच होता है। तिस पर तुम्हारे साथ सुकुमारी स्त्री है, हाती और सिंगों से भरा या भयानक वन देखा तक नहीं जाता, यदि आग्या हो तो हम साथ चलें, आप जहां तक जाएंगे वहां तक पहुँचा कर फिर आपको प्रणाम करके हम लौट आवेंगे। इस प्रकार वेयात्री प्रेमवश पुलकित शरीर हो और नेत्रों में प्रेमाशों का जल भर कर पूछते हैं। किन्तु खृपा के समुद्र श्रीरामचनर जी कोमल विनय युक्त बचन कहकर उन्हें लौटा देते हैं। जो गाव और पुर्वे रास्ते में बसे हैं, नागों और देवताओं के नगर उनको देखकर प्रसंचा पूर्वक ईश्या करते और ललचाते हुए कहते हैं कि किस पुण्यवान ने किस शुब घड़ी में इनको बसाया था, जो आज ये इतने धन्य और पुण्यमेत था परम सुंदर हो रहे हैं, जहां जहां श्री राम चंदर जी के चरण चले जाते हैं, उनके समान इंद्र की पुरी अमरावती भी नहीं हैं, रास्ते के समीप बसने वाले भी बड़े पुन्यात्मा हैं, स्वर्ग में रहने वाले देवता भी उनकी सराहना करते हैं, जो नेत और देव नदियां भी उनकी बढ़ाई करती हैं। जिस व्रिक्ष के नीचे प्रभु जा बैढते हैं, कल्प व्रिक्ष भी उसकी बढ़ाई करते हैं। सीता जी और लक्षमन जी सहित, श्री रगुनाथ जी जब किसी गाउं के पास जा निकलते हैं तब उनका आना सुनते ही बालक, बूढ़े, स्त्री, पुरुष सब अपने घर और काम काज को भूल कर तुरंत उन्हें देखने के लिए चल देते हैं। श्री राम, लक्षमन और सीता जी का रूप देखकर नेत्रों का परम फल पाकर वे सुखी होते हैं। दोनों भाईयों को देखकर सब प्रेमानंद में मगन हो गए, उनके नेत्रों में जल भर आया और शरीर पुलकित हो गए, उनकी दशा वर्णन नहीं की जाती, मानो दरिद्रों ने चिंता मने की धेरी पाली हो, वे एक एक को पुकार कर सीख देते हैं कि इसी क्षन नेत्रो का लाब ले लो, कोई श्री राम चंदर जी को देखकर ऐसे अनुराग में भर गए हैं कि वे उने देखते हुए उनके साथ लगे चले जा रहे हैं, कोई नेत्रमार्ग से उनकी छवी को हृदय में लाकर शरीर मन और शिष्ट वानी से शितल हो जाते हैं, अर्थात, उनके शरीर मन और वानी का व्यभार बंद हो जाता है, कोई बढ़ की सुंदर चाया देखकर वहां नरम घास और पत्ते विछा कर कहते हैं कि शन बर यहां बैठकर थकावट मिटा लीजिए, फिर चाहे अभी चले जाईएगा, चाहे सबेरे, कोई घड़ा भर कर पानी ले आते है और कोमल वानी से कहते हैं नात, आच मन तो कर लीजिए, उनके प्यारे वचन सुनकर और उनका अतिन्द प्रेम देखकर दयालू और परम सुशील श्री राम चनर जी ने मन में सीता जी को ठकी हुई जान कर घड़ी भर बढ़ की छाया में विश्राम किया, स्त्री श्री राम चनर जी के मुक्चनर को चकोर की तरह तनमय होकर देखते हुए चारों और सुशोवित हो रहे हैं। दोनों मुनियों के वलकल आदी वस्त्र पहने हैं और कमर में तरकस कसे हुए हैं। कमल के समान हातों में धनुशवान शोबित हो रहे हैं। अधिक है और मेरी बुद्धी थोड़ी है। श्री राम, लक्षमन और सीता जी की सुंदरता को सब लोग मन, चित और बुद्धी तीनों को लगा कर देख रहे हैं। प्रेम के प्यासे वे गाउं के स्त्री पुरुष इनके सौंदर्य माधूर्य की छटा देख कर ऐसे ठकित रह गए जैसे दीपक को देख कर हिरनी और हिरन निस्तब्द रह जाते हैं। गाउं की स्त्रियां सीता जी के पास जाती हैं, परंतु अत्यनत स्नेह के कारण पूछते सकुचाती हैं। परंतु स्त्री सभाव के कारण कुछ पूछते हुए डड़ती हैं। हे स्वामिनी हमारी डिटाई शमा कीजिएगा और हमको गवारी जानकर बुरा ना मानियेगा। ये दोनों राजकुमार सभाव से ही लावण्य में परंसुंदर हैं। मरकतमणी, पन्ने और सुवण ने कांती इनी से पाई है। अर्थात मरकतमणी में और सुवण में जो हरित और सुवण वण की आभा है वह इनकी हरिताभ नील और सुवण कांती के एक कण के बराबर भी नहीं है। शाम और गौर वण है, सुन्दर किशोर अवस्था है, दोनों ही परंसुन्दर और शोभा के धाम है, शरत पुर्णिमा के चद्रमा के समान इनके मुख और शरत रितु के कमल के समान इनके नेत्र हैं। मास पारायन, सोलहवा विश्राम